हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गुजरात और अहमदाबाद के मशहूर वाटीना दाल khaman dhokla, जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर खमन ढोकले। इसके साथ मिलने वाली जो चटनी है उसका भी सीक्रेट बताऊंगी। और ये जो खमन ढोकले इतने परफेक्ट बने हैं इस रेसिपी से, एकदम परफेक्ट सॉफ्ट जालीदार खमन। इस खमन ढोकलों को आप चाहे तो जो बाजार से मिलते हैं उन्हें लाकर चेक कर सकते हैं। दोनों में आप फ़र्क महसूस नहीं कर पाएंगे कि कौन सी ठेले की और कौन सी घर की, क्योंकि कोई अंतर ही नहीं दिखेगा दोनों में। इतना परफेक्ट ढोकला और बनाना बताया इस वीडियो में पूरे मेजरमेंट और पूरी टिप्स के साथ। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आप इन्हें घर में बनाएं, रिजल्ट हंड्रेड परसेंट परफेक्ट आएगा। और मेरे घर में तो इन सब की बात ही अलग है, ये सबको इतना ज़्यादा पसंद है। और सुबह सुबह ये जब मिल जाए नाश्ते में तो क्या बात है, दिन बन जाए। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। वाटी खमन बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप चने की दाल को दो तीन बार पानी से वॉश कर लिया है और दो तीन घंटे के लिए इसे भिगा कर छोड़ दिया है। और अब ये देखिए फूल चुके हैं, क्वांटिटी में भी ज़्यादा हो गई है, टूट भी रही है अच्छे से। अब सारा इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और सभी चना दाल को एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। दाल का पानी हम इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि उसमें एक अलग सी महक आ जाती है। अब मिक्सी जार के अंदर चौथाई छोटी चम्मच हींग ऐड की है। हींग मैंने साथ के साथ ऐड किया है क्योंकि ये थोड़ी दानेदार थी तो दाल के साथ ये भी पिस जाएगी। चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड किया है क्योंकि खमन में एक अच्छा सा कलर आ जाए। और साथ ही डालेंगे दो टेबलस्पून भर के दही। दही खट्टी होगी तो ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट आएगा। मेरी दही उतनी खट्टी नहीं थी, फ्रेश दही यूज की है मैंने। और अब ढक्कन लगाएंगे और इसे बिना पानी डाले ही अभी पीस लेंगे दाल को। और ये देखिए इसे पीस लिया है, लेकिन अभी ये ज़्यादा मोटी मोटी है तो अब क्या करेंगे, दो टेबलस्पून पानी ऐड करेंगे। ज़्यादा नहीं पानी ऐड करेंगे क्योंकि दाल को हमें पतला नहीं पीसना है, गाढ़ा पेस्ट तैयार करना है। तो ये देखिए इस तरह से पीसकर दाल तैयार होनी चाहिए, ऐसी गाढ़ी लेकिन एकदम स्मूथ भी नहीं पीसना है, मतलब बारीक एकदम नहीं करना, इस तरह से थोड़ा दरदरा ही पीसे। ये देखिए बिल्कुल फाइन नहीं पीसा है। अब निकाल लेते हैं इसे एक बाउल में और हाथ से दो तीन मिनट इसे दाल को फेंट लेंगे, जिससे ये फेंटने के बाद आपको देखने से ही पता लग रहा होगा कि ये पहले से कितनी हल्की और लाइट वेट हो गई है। आप चाहे तो इसे दो टेबलस्पून बेसन भी ऐड कर सकते हैं इसके अंदर बाइंडिंग के लिए, लेकिन मैंने ऐड नहीं किया है, फिर भी ढोकले अच्छे ही बनेंगे। अब इसे फर्मेंटेशन के लिए हमें छोड़ना होगा करीब आठ से दस घंटे या फिर ओवरनाइट। तो फर्मेंटेशन के लिए मुझे ये बाउल छोटी लग रही है तो मैं इसे दूसरे बाउल में शिफ्ट कर देती हूँ और इसे मैं ओवरनाइट फर्मेंट होने के लिए छोड़ देती हूँ। और सुबह जब मैंने बैटर को चेक किया तो ये देखिए हमारा जो बैटर है वो बहुत ही अच्छे से फ्लफी सा फर्मेंट हो चुका है। पूरी रात मैंने इसे फर्मेंट होने के लिए रख दिया था, लेकिन मुझे अभी ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी लग रही है तो दो चम्मच पानी डाल दिया है, इसे मिक्स कर लेते हैं। तो अभी ये फिर से गाढ़ी लग रही है तो दो चम्मच पानी और ऐड किया है। अब आप इसमें टोटल आधा कप पानी ऐड कर सकते हैं। ये मिक्स हो गई है। अब इसमें हम कुछ फ्लेवर ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने दो हरी मिर्च बारीक काट कर ऐड की है, एक इंच अदरक को घिसकर ऐड करेंगे या फिर मिर्च और अदरक को दरदरा पीसकर या फिर पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे। और ये मैंने आधा नींबू का रस ऐड किया क्योंकि दही मेरी उतनी खट्टी नहीं थी तो नींबू के रस से ये मैनेज हो जाएगा। इन्हें हम मिक्स कर लेंगे।
और जिस प्लेट में हम dhokla बनाएंगे उसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। अब इस बैटर को अंदर हम दो टेबलस्पून ऑयल मिला देंगे। ऑयल मिलाना बहुत ज़रूरी होता है, तब जाके अच्छी जालियाँ आती हैं और dhokla आपका सॉफ्ट और बहुत ज़्यादा जालीदार बनता है। और ये देखिए परफेक्ट ढोकले का बैटर है। अब इसे फुलाने के लिए इसके अंदर ऐड करेंगे एक सैशे इनो का। वजन में ये वन टीस्पून होता है, तो अगर आप इनो नहीं लेना चाहते तो इसकी जगह आप हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा, जो खाने वाला मीठा सोडा होता है, उसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं इनो की जगह। अब इसे एक ही डायरेक्शन में आधे मिनट के लिए कंटिन्यूसली चलाते रहना है, जिससे कि अच्छे से ये जालियाँ बने। और आप ये देखिए बैटर जो है वो बहुत अच्छे से फूल चुका है। अब इस बैटर को ग्रीस की हुई प्लेट में ऐड कर देंगे और इसे टैप कर लेंगे। और यहाँ मैंने स्टीमर भी तैयार कर रखा है। स्टीमर को दस मिनट पहले ही पानी बॉईल करने के लिए रख देना है, जिससे उसमें एक अच्छी सी स्टीम क्रिएट हो। प्लेट को रखने के बाद इसे कवर कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसे पंद्रह मिनट तक स्टीम करना है। और एग्जैक्ट पंद्रह मिनट बाद ही ढक्कन हटाए और ये देखिए नाइफ से इसे चेक कर ले। और ये देखिए नाइफ एकदम क्लीन निकला है। तो ये परफेक्ट पूरी तरह से पका है अच्छे से। फ्लेम को ऑफ कर दे और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं पूरी तरह से। जब ये ठंडा हो जाए तब इसे हम नाइफ से कट कर लेंगे। तो स्क्वायर शेप में इसे कट कर लेंगे। और ये देखिए dhokla बहुत ही गजब जालीदार और बिल्कुल बाजार जैसा परफेक्ट बना है। आप भी इस तरह से बाजार जैसा बना सकते हैं अगर आप पूरे मेजरमेंट और टिप्स के साथ बनाएंगे तो। और आपने इसे घर में बना लिया तो हर कोई आपसे इसकी ढोकले की रेसिपी पूछेगा, कोई विश्वास ही नहीं करेगा कि आपने इसे घर में बनाया है। तो अब इन सारे ढोकलों को करते हैं एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र, क्योंकि अब इन ढोकलों के ऊपर लगाएंगे एक तड़का। और ये जो साइड पोर्शन है जो बची हुई है, इन्हें हम चटनी बनाने में यूज़ करेंगे, तो इन्हें हम इस बाउल में ऐड नहीं करेंगे। तो अब तड़का पैन में ऐड करेंगे पाँच टेबल स्पून ऑयल। तो ऑयल यहाँ मैंने मूंगफली का ही लिया है और ज़्यादा क्वांटिटी में ही ऑयल लेनी है। तेल को अच्छा धुआं आने तक गर्म कर लेंगे। उसके बाद इसमें एक चम्मच बारीक वाली राई डाल देंगे और हरी मिर्च स्लेटेड ऐड करेंगे बहुत सारी। हरी मिर्च जो है वो थोड़ी कम तीखी वाली ऐड करिएगा और आप चाहे तो करी पत्ता भी ऐड कर सकते हैं, मैंने ऐड नहीं किया है। और अब बस ये तड़का जो है वो ढोकले के ऊपर इस तरह से डाल देंगे और बारीक कटा हुआ बहुत सारा हरा धनिया डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे ढोकले के साथ इस तरह से टॉस करते हुए। ये वही वाटी khaman dhokle हैं जो गुजरात में सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। नंबर वन पर ये dhokla पॉपुलर है।
और टेक्सचर इसका बिल्कुल वैसा ही आया जैसा हम गुजरात की गलियों में मिलता है। और ये ढोकला इतना टेस्टी लगता है कि इसके साथ कोई चटनी ना बनाओ ना तब भी आप इसे ऐसे ही इंजॉय कर सकते हो। तो ये वो ढोकला नहीं है जो हम बेसन से बनाते हैं, ये और वो दोनों बिल्कुल अलग है, तरीका भी अलग है बनाने का। वो तो बेसन से बनता है और ये चने की दाल से, इसलिए इसे गुजरात में वाटी दाल खमन बोलते हैं। मतलब गुजरात में चने की दाल को वाटी दाल बोलते हैं। तो मिक्सी के जार में मुट्ठी भर धनिया डाल देंगे। धनिया के साथ लेंगे दो हरी मिर्च तीखी वाली और आधा इंच अदरक का टुकड़ा, और जो ढोकले के पीसेस अलग किए थे उन्हें भी ऐड कर देंगे। चौथाई चम्मच नमक ऐड किया है, चौथाई चम्मच काला नमक ऐड कर देंगे और एक टेबल स्पून भर के चीनी, आधा चम्मच साबुत जीरा, आधा नींबू का रस और थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम पीस लेंगे। इसकी जो चटनी है वो थोड़ी पतली रहती है इस तरह की। ठेले पर भी आपको इसी तरह से पतली चटनी मिलेगी। इसी तरह से सर्व की जाती है चटनी को वाटी खमन के साथ। यह चटनी मस्ट है वाटी खमन के साथ, तो जो एक बार आप ट्राई करिएगा इसे, ये बहुत ही टेस्टी चटनी बनती है। तो ये वाटी खमन ढोकले बनकर तैयार है, एकदम बाजार जैसा बना है, कोई कहेगा ही नहीं कि ये बाजार से नहीं लाया है, इतने ही टेस्टी बने। तो इन्हें सर्व करेंगे तो इन्हें इस चटनी के साथ सर्व कीजिए और इन्हें मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ, इतने सॉफ्ट और जालीदार ढोकले बने हैं। तो अब मुझे और मेरे बच्चों को तो इसे देखकर बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो हम तो चले इसे एंजॉय करने। आप ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करिएगा और शेयर करिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। कमेंट करके बताइएगा ज़रूर आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती है।